Hello everyone, welcome to Magnet Brains. Myself Prateek Karn स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel Magnet Brains पर, जहां पर आपको मिलता है क्वालिटी कंटेंट, क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल बाकायदा फ्री ऑफ कॉस्ट। केजी से लेकर के क्लास ट्वेल्थ तक का पूरा एजुकेशन सब आपको मिल जाता है डिटेल्ड वीडियो फॉर्मेट में। और अगर आप हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हैं तो आपको परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है, बस एक काम करना है, Magnet Brains का हिंदी मीडियम चैनल भी है, जा करके सब्सक्राइब कर लेना और याद से, एकदम याद से नोटिफिकेशंस को ऑन कर लेना, ताकि जब भी कोई वीडियो या कोई रिकॉर्डिंग या कोई लाइव अपडेट अगर अपलोड होता है तो उसके नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। आप किसी भी कंडीशन में कुछ भी मिस आउट ना करें। एक बात का बस खास ख्याल रखेंगे कि हिंदी मीडियम के चैनल पे क्लास सिक्स से क्लास ट्वेल्थ तक का पूरा कंटेंट अवेलेबल है। और अगर आपको E-Notes या ई बुक्स चाहिए तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक होगी, जा करके चेकआउट कर लेना और वहां से आप E-Notes और ई बुक्स भी अवेल कर सकते हैं। कौन कौन से स्टेट बोर्ड्स हैं? एमपी बोर्ड है, बिहार बोर्ड है, यूपी बोर्ड है, राजस्थान बोर्ड है और दिल्ली बोर्ड है। ठीक है, तो चलिए अब जरा कहानी की शुरुआत करेंगे। Class 11 physics chapter 4 laws of motion के अंदर एक बहुत ही प्यारा topic common forces and approach in mechanics. ठीक है, कौन कौन से common forces होते हैं इन टोटलिटी, ठीक है, सिर्फ इस चैप्टर के रिस्पेक्ट में नहीं, इन टोटलिटी कौन कौन से common forces होते हैं एक बार जरा उसकी बात करेंगे। उसके बाद हम बात करेंगे प्रॉब्लम सॉल्विंग Approach के बारे में। Mechanics में जब भी कोई क्वेश्चन आपके सामने पोस्ट किया जाता है तो उसके लिए आपकी Approach क्या होनी चाहिए, उस Approach के बारे में यहाँ पे बात करेंगे। उसके बाद तो न्यूमेरिकल्स करवा के रख चुका हूँ पहले से ही, और प्लेलिस्ट में आप आगे देखेंगे वीडियोस को सॉल्व करके तो आपको और भी वीडियोस मिल जाएंगे जहां पे न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करवाया गया है। ठीक है, हर कैटेगरी के न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करवाया गया है। तो अब वो सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करने के पीछे की Approach क्या होगी ना, वो आपको इस वीडियो के अंदर पता चलने वाला है। दरअसल हमने इन अप्रोचेस को पहले अप्लाई करके रखा हुआ है, लेकिन यहाँ पे डिटेल में एक बार Approach को डिस्कस करेंगे विथ एन एग्जाम्पल। ठीक है, तो चलिए अब बिना समय लगाए आपको लेकर के आते हैं इसके पहले स्लाइड के ऊपर। ठीक है, तो common forces and approach in mechanics के अंदर पहले हम पढ़ने वाले हैं कौन कौन से common forces होते हैं। ठीक है, तो यहां पे आपको दिख रहा होगा ग्रेविटेशनल फोर्स, बिल्कुल सही बात है, क्लास नाइन्थ का टॉपिक था। ठीक है, क्लास नाइन्थ में चैप्टर था ग्रेविटेशन, और मजे की बात क्या है, इसी नाम का चैप्टर class 11th के physics में भी देखने को मिल जाता है। तो मैंने class 11th के ना स्टार्टिंग में आपसे कहा था कि class 11th का बहुत सारा कंटेंट जो है physics में वो काफी ज्यादा मैच करेगा क्लास नाइन्थ के physics वाले पार्ट से, और वैसे ही क्लास टेंथ का जो होता है physics वो मैच करेगा क्लास ट्वेल्थ की physics के बहुत सारे पार्ट से। ठीक है, तो अब जरा गौर करेंगे ग्रेविटेशनल फोर्स की जब यहाँ पे बात की जाएगी ना, तो मैं आपके सामने दरअसल दो पॉइंट जो है ना वो सुप्रीमली क्लियर कर देना चाहता हूं। ग्रेविटेशन क्या होता है और ग्रेविटी क्या होता है। ठीक है, दरअसल सिर्फ दो नहीं, इन टोटल मैं आपके सामने चार पॉइंट्स क्लियर करना चाहता हूं। ठीक है, इन टोटल मैं आपके सामने दरअसल यहां पे चार पॉइंट्स क्लियर करना चाहता हूं। पहला, what do we mean by gravitation, तो पहला क्या है, what do we mean by gravitation. तो जैसे कि आपको यहाँ पे पता है क्या लिखा हुआ है ग्रेविटेशन के अंदर कि gravitation is the force of attraction between any two bodies in the entire universe. ठीक है, पूरे यूनिवर्स में किसी भी दो बॉडीज को पकड़ लो, उनके बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन काम करता है that itself is called as gravitation. ठीक है, तो ग्रेविटेशन के बारे में पहली चीज तो क्लियर, क्या क्लियर हो गई कि सर फोर्स है, क्या है, ग्रेविटेशन फोर्स है। ठीक है, और ग्रेविटेशन की अगर ये फोर्स है तो इसकी यूनिट क्या हो जाएगी बेटा, इसकी यूनिट हो जाएगी न्यूटन। अब मैं अगर तुमसे पूछूँ कि ग्रेविटेशन को किससे रिप्रेजेंट करते हैं, तो बेटा किसी भी चीज से ग्रेविटेशन को रिप्रेजेंट नहीं किया जाता है, पता नहीं क्यों, लेकिन ये बहुत सारे बच्चों का कॉमन डाउट होता है, वो सोचते हैं ऐसा है पता नहीं क्यों कि ग्रेविटेशन को कैपिटल जी से करेंगे रिप्रेजेंट और ग्रेविटी को स्मॉल जी से करेंगे। मैं इसी मिथ को, इसी गलती को यहाँ पे एकदम तोड़ने के लिए आया हूं कि भैया इस बात को ध्यान रख लेना कि ग्रेविटेशन को किसी भी सिंबल से डिनोट नहीं किया गया है। अपनी मर्जी से कर रहे हो तो वो अलग बात है, पर वो भी गलत बात है। ठीक है, तो यहाँ पे क्या ग्रेविटेशन को किसी भी सिंबल से रिप्रेजेंट नहीं किया गया है, कोई डिनोशन देकर के नहीं रखा हुआ है। हालाँकि फोर्स है तो यूनिट क्या होती है इसकी, न्यूटन होती है। और ग्रेविटेशनल फोर्स का नेचर कैसा होता है, अट्रैक्टिव। और ग्रेविटेशनल फोर्स किसके बीच में काम करते हैं, एनी टू मैसिव बॉडीज के बीच में काम करते हैं। ठीक है, एनी टू मैसिव बॉडीज के बीच में काम करते हैं। तो ग्रेविटेशन क्लियर हो गया, ग्रेविटेशन क्या है, ये फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे दूसरा टर्म क्या आता है, ग्रेविटी। तो भैया ग्रेविटेशन में क्या था कि जमाने भर में किसी भी दो बॉडीज, ग्रेविटेशन में क्या था, जमाने भर में किसी भी दो बॉडीज के बीच का force of attraction itself was called as gravitation. लेकिन ग्रेविटी में क्या होता है पता है, ग्रेविटी में ऐसा होता है कि एक बॉडी अर्थ है और दूसरी बॉडी कुछ भी हो सकती है। क्या बोला मैंने, ग्रेविटी में क्या होता है कि एक बॉडी अर्थ है और दूसरी बॉडी कुछ भी हो सकती है। अब यहां पर इन दोनों के बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन काम करेगा इसे कहा जाएगा gravity. It's as simple as that. ठीक है, तो दिमाग में इन चीजों को सुप्रीमली क्लियर कर लो। जमाने भर में किसी भी दो बॉडीज के बीच का force of attraction that is called as gravitation. लेकिन अगर एक बॉडी अर्थ है, दूसरी बॉडी कुछ भी हो सकती है, तो वहां पर जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन काम करता है उसे कहा जाता है gravity. It's as simple as that. ठीक है, तो मतलब ग्रेविटी भी फोर्स ही हो गया फिर तो। जी हाँ सर, ग्रेविटी भी क्या हो गया, ग्रेविटी भी फोर्स हो गया, और ये भी अट्रैक्टिव फोर्स हो गया, और ये भी किसी दो बॉडीज के बीच में ही काम करता है, लेकिन उसमें से एक बॉडी अर्थ है, उसमें से एक बॉडी अर्थ है और दूसरी बॉडी कुछ भी हो सकती है, तो एंड एनी अदर बॉडी, दूसरी बॉडी कुछ भी हो सकती है, तो इसमें जो फोर्स काम कर रहा है इसे कहा जाता है ग्रेविटी। यहाँ पर जो फोर्स काम कर रहा है इसे कहा जाता है gravity. It's as simple as that. मेरे ख्याल से यहाँ तक का फंडा आपके दिमाग में सुप्रीमली क्लियर हो चुका होगा।
ग्रेविटेशन को कैपिटल जी से रिप्रेजेंट मत करना क्योंकि करते भी नहीं है, और ग्रेविटी को छोटे वाले जी से रिप्रेजेंट मत करना बिकॉज करते भी नहीं है। तो फिर सर अब सवाल आता है कि सर फिर ये छोटा वाला जी और बड़ा वाला जी क्या था? बिकॉज ये था तो जरूर, वो हमको पता है, लेकिन अगर आप कह रहे हो कि बड़ा वाला जी ग्रेविटेशन नहीं है, छोटा वाला जी ग्रेविटी नहीं है, तो बड़ा वाला जी कुछ और होगा, छोटा वाला जी कुछ और होगा। मैंने बोला बहुत बढ़िया सवाल पूछ लिया तुमने आखिरकार। बड़ा वाला जी लिटरली कुछ होता है, उसे कहा जाता है यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट। क्या कहा जाता है इसको? इसे कहा जाता है यूनिवर्सल, जमाने भर का universal gravitational constant, universal gravitational constant capital G से इसको रिप्रेजेंट किया जाएगा। It's as simple as that, ठीक है। यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट को कैपिटल जी से रिप्रेजेंट किया जाएगा। अब जरा ध्यान देना कि सर ये यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट की जो उत्पत्ति है ये हुई कहां से, तो मैं आपको उस बेसिक फॉर्मूले के ऊपर लेकर के आ रहा हूं, लेकिन उससे पहले जरा एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लो। और स्क्रीनशॉट क्या है, तुम इसको नोट करते हुए चलो, ज्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। स्क्रीनशॉट के भरोसे मत बैठो, इसको नोट करते हुए चलो, ज्यादा सही रहेगा। चलें, ओके चलें सर। तो अब क्या है फॉर्मूला फॉर ग्रेविटेशनल फोर्स, ठीक है। मैं पहले आपको एक बार फॉर्मूला से वाकिफ करवा दूं कि क्या फॉर्मूला होता है ग्रेविटेशनल फोर्स का, उसके बाद जो ये कैपिटल जी का यहाँ पे टर्म यूज किया है ना वो क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो बेफिक्र रहो बेटा। अब आ जाओ क्या है इसका बेसिक फॉर्मूला। तो फॉर्मूले के पीछे की कहानी क्या है इसकी। The force of attraction between two masses is evaluated with the help of Newton's law of gravitation, ठीक है। किसी भी दो बॉडीज के बीच में, किसी भी दो मैसिव बॉडीज के बीच में जो फोर्स काम कर रहा होगा, द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन काम कर रहा होगा between two masses is evaluated with the help of Newton's law of gravitation, ठीक है। अब ये न्यूटन का लॉ ऑफ ग्रेविटेशन क्या था, तो भैया ये जो डायग्राम यहाँ पर बना हुआ है ये आपकी कुछ यादें ताज़ा कर रहा होगा। यहाँ पे पहली वाली बॉडी, देख भाई बहुत बेसिक फंडा होता है, मैं यहाँ पे चाहता नहीं कि चीज़ें कॉम्प्लिकेट हो आपके लिए, ठीक है। अगर आपको लग रहा है कि सर ये तो आ गया नाइन्थ का फंडा, नाइन्थ में तो पढ़ाई नहीं करी थी, बेटा नाइन्थ में तुमने पढ़ाई नहीं करी, वो उस समय मौसम अलग था, जज्बात अलग थे, हालात अलग थे, लेकिन अब तुम्हें पता है ना कि हाँ तुमसे गलती हो चुकी है और तुम्हारा इंटेंशन नहीं है उस गलती को रिपीट करने का, तो अब कहानी तुम्हारे लिए टफ नहीं होगी, ठीक है। कई लोग क्या होते हैं कि सोचते हैं कि अरे यार नाइन्थ में नहीं कर पाए थे, अब वही वापस चीज इलेवेंथ में आ गई, अब हमारा अगर नाइन्थ भी खराब है तो इलेवेंथ भी खराब ही हो जाएगा। अगर आपको ये लग रहा है ना भाई साहब, तो मैं आपको बता दूं कि मैं अपने हर लेक्चर में ये पूरा सुप्रीम तरह से ट्राई करता हूं कि बच्चे ने क्लास नाइन्थ में पढ़ाई करी हो या ना करी हो, उसे क्लास इलेवेंथ में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आनी चाहिए, ठीक है। बस तुम्हारा इंटेंट सही होना चाहिए कि हाँ तुम्हें पढ़ना है, तुम्हारी अप्रोच पॉजिटिव होनी चाहिए, सब हो जाता है, ठीक है। ध्यान दे, इस वाली बॉडी का मास m1, इस वाली बॉडी का मास m2। अब क्या होता है, दो मासेस के बीच में होता है अट्रैक्शन, ठीक है।
ये वाली बॉडी यहाँ खींचेगी, ये वाली बॉडी यहाँ खींचेगी। तो क्या होता है कि F1 का मतलब फोर्स ऑन फर्स्ट वाली बॉडी, F2 का मतलब फोर्स ऑन सेकंड वाली बॉडी। इनिशियली सेपरेशन डिस्टेंस इसके बीच में था R के बराबर, ठीक है। तो यहाँ पे जो फोर्स काम करेगा ना बेटा, this force is basically proportional to, ये जो फोर्स काम करेगा, this force is basically proportional to the product of masses, मतलब पहले वाले का मास को दूसरे वाले के मास से मल्टीप्लाई कर दो, तो force between two bodies is proportional to product of masses. और दूसरी बात क्या होती है कि force of attraction between two bodies is inversely proportional to R का स्क्वायर, ठीक है। F is inversely proportional to क्या हो जाएगा, R का square. It's as simple as that, ठीक है। अब जरा ध्यान देना, F proportional to M one M two inversely proportional to R का स्क्वायर। तो जैसे आप इसको क्लब करोगे तो क्या आ जाएगा, एम वन एम टू और नीचे आ जाएगा क्या, आर का स्क्वायर। अब जरा गौर करो, F is equals to, जैसे आप यहां पर लगाते हो इक्वल टू, तो यहां पे आने वाला है प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट। जैसे आप लगाते हो इक्वल टू, तो यहां पे आना, आने वाला है प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट कैपिटल जी, ठीक है। यहां पे आने वाला है प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट कैपिटल जी, और कैपिटल जी का मतलब क्या होता है, यही कैपिटल जी जो है ना, ये कहलाता है यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट। क्या बोला मैंने, यही कैपिटल जी कहलाता है यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, जिसका तुम्हें यहां पे था इंतजार, ठीक है। तो यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, ठीक है। अब इसकी यूनिट अगर निकालनी होगी तो अभी के अभी निकाल देंगे भाई, इसकी यूनिट अगर निकालनी होगी तो अभी के अभी निकाल देंगे यार। देखो नाउ अगर मैं जी की यूनिट की बात करूं तो जी क्या हो जाएगा यहां से, सुनना, जी हो जाएगा F R square upon M one M two, ठीक है। एफ का मतलब न्यूटन, आर का स्क्वायर मतलब मीटर का स्क्वायर, और नीचे क्या हो जाएगा M one into M two मतलब पर kilogram square, M one into M two मतलब पर kilogram square. It's as simple as that. कोई दिक्कत वाली बात आपको यहां तक नहीं आ रही होगी, it's as simple as that. तो जल्दी से इस पूरी कहानी का स्क्रीनशॉट ले लो, ये इसका स्टेटमेंट है बेटा, ठीक है। यहाँ पे ना इसका स्टेटमेंट भी दे करके रखा हुआ है अच्छे से, मैं जरा इसको एक बार बोल्ड कर दूं आप लोग के लिए। तो यहाँ पे according to Newton's law of gravitation, इसके बाद इसका पूरा स्टेटमेंट शुरू हो गया था। तो ये रहा आपके पास इसका स्क्रीनशॉट लेने का मौका। बोलिए आया समझ कि नहीं आया, बताइए कहानी समझ में आ गई? 3 2 1 ready go, super clear super done. और अगर तुम्हें लग रहा है कि हाँ सर लेक्चर पूरा तरीके से समझ में आ रहा है, तो भाई जरा इस वीडियो को लाइक करते हुए चलना, और सबसे इंपॉर्टेंट बात, इस वीडियो को शेयर कर देना, इस बात को पूरा फैला दो अपने सारे वो मित्र मंडल में कि भैया Magnet Brains के चैनल पे physics के प्लेलिस्ट के अंदर क्या-क्या जबरदस्त चीजें ऐड हो चुकी हैं और क्या शानदार चीजें आप तक और भी जल्द से जल्द पहुंचने वाली है, ठीक है। चलो तो ये वाला फंडा पूरा क्लियर हो गया। तो हाँ सर, ये जो तीन चीजें थी, ग्रेविटेशन, ग्रेविटी और यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, ये तीनों चीजें क्लियर हो गई हैं। लेकिन सर एक बच गया। मैंने बोला क्या बच गया? तुमने बोला सर छोटा वाला जी बच गया। मैंने बोला बहुत बढ़िया, अब सुनते हुए चलो इसकी भी हल्दी मेहंदी कर देते हैं। छोटे वाले जी का मतलब होता है एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी। छोटे वाले जी का मतलब क्या होता है बेटा? एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, छोटे वाले जी से कहते हैं रिप्रेजेंट। अब सर ये क्या होता है, सुनो मेरी बात समझो बेटा। देखो ये तुमने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया, ठीक है। अगर मैं कभी भी किसी भी बॉडी पे कोई फोर्स अप्लाई करता हूं, क्या बोला मैंने, <coughs> माफ कीजिए, अगर मैं कभी भी किसी भी बॉडी पर कोई फोर्स अप्लाई करता हूं तो उस बॉडी में क्या प्रोड्यूस होता है, एक्सेलरेशन, ठीक है। और ये जो मैंने कहा ना, इस कहानी को पूरा मैथमेटिकल रूप में ढालने के लिए हमारे पास एक फॉर्मूला बिल्कुल एग्जिस्ट करता है। सर कौन सा फॉर्मूला एग्जिस्ट करता है? Let me give you that formula, F is equals to M into A. भाई फॉर्मूला क्या दे दिया मैंने, F is equals to M into A. अब इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये होता है बेटा कि व्हेन अ फोर्स F, इसका मतलब क्या होता है बेटा, इसका मतलब ये होता है कि when a force F, when a force F is applied on a body of mass m, तब उस बॉडी में आ जाता है एक्सेलरेशन ए। क्या बोला, क्या बोला, क्या बोला मैंने यहाँ पे? ये बोला कि when a force F is applied on a body of mass m, तो उस बॉडी में आ जाता है एक्सेलरेशन ए, ठीक है। अब अगर वो फोर्स मैंने अप्लाई करा है तो एक्सेलरेशन ड्यू टू मेरा नाम, अगर वो फोर्स तुमने अप्लाई करा है तो एक्सेलरेशन ड्यू टू तुम्हारा नाम, लेकिन अगर वो फोर्स अर्थ ने अप्लाई करा है तो वो फोर्स, अगर, अगर वो फोर्स अर्थ ने अप्लाई करा है तो एक्सेलरेशन ड्यू टू क्या हो जाएगा, फोर्स ड्यू टू अर्थ, और अर्थ के द्वारा लगाए गए फोर्स को ग्रेविटी कहा जाता है। देयरफॉर एम यहाँ पे हो जाएगा, अ, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, ठीक है। अब जो मैं एम जी बोल रहा था बेटा, वो मैं एम जी क्यों बोल रहा था, जरा गौर करो। मान लो कि ये तुम्हारे पास मान लो ग्राउंड है, ठीक है, मान लो कि ये तुम्हारे पास अपन ने क्या बना दिया, ग्राउंड बना दिया। अब अगर ग्राउंड के ऊपर हम एक बॉडी को प्लेस करवाते हैं, ध्यान देना अच्छे से, अगर ग्राउंड के ऊपर हम किसी बॉडी को प्लेस करवाते हैं तो क्या होने वाला है, अच्छे से समझते हुए चलो। ये जो ग्राउंड है ना, ये खींचेगी, इस, ये जो अर्थ है ना, ये अर्थ इस बॉडी को खींचेगी नीचे की तरफ। बोलो हाँ कि ना। ये जो अर्थ है, ये अर्थ इस बॉडी को खींचेगी नीचे की तरफ। तो भैया जब अर्थ इस बॉडी को खींचेगी नीचे की तरफ तो इस पे कितना फोर्स काम करेगा? जब अर्थ इस बॉडी को खींचेगी नीचे की तरफ तो इस पे कितना फोर्स काम करेगा? भाई बॉडी का मास कितना है सर? बॉडी का मास अपन ने बोल दिया, चलो एम के बराबर है, ठीक है, एम। और उसके बाद क्या होता है बेटा, एक्सेलरेशन, लेकिन किसकी वजह से होगा? ये होगा ड्यू टू ग्रेविटी। तो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी बोले तो जी कर देंगे। It's as simple as that. इतना सिंपल सा फंडा है, बताओ क्या तुम्हें अच्छे से समझ में आ गया? तो यहां से आता है एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी। और मैं आपको बता दूं कि एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी जो है ना, इसका फॉर्मूला क्या आता है, एम बाई आर का स्क्वायर, ठीक है। और कीप दैट इन माइंड कि अगर आप इसको अर्थ के लिए सॉल्व करेंगे तो 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर आएगा फॉर अर्थ, ठीक है। ये किसके लिए आएगा? धरती के लिए आएगा। जी हाँ, 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर हर जगह के लिए कांस्टेंट नहीं है, बस धरती के सरफेस और उसके आसपास के इलाके के लिए, ठीक है। अब जरा ध्यान देना, तो यहाँ पर जो एम आ रहा है ना, इसमें गलती मत करना, ये एम किसी बॉडी का मास नहीं है बेटा, मतलब ये एम किसी नॉर्मल सी बॉडी का मास नहीं है, ये होता है मास ऑफ द प्लैनेट, ये होता है mass of the planet. Earth के लिए निकालोगे तो अर्थ का मास पुट कर देना। ऑब्वियसली मैंने अर्थ का ही मास पुट किया होगा तभी 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर आया था। अगर मान लो तुझे किसी दूसरे प्लैनेट के सरफेस पर क्या होगा एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी वो फाइंड आउट करना है, तो यहाँ पे एम के जगह पे mass of that particular planet को पुट कर देना। और आर क्या होता है, आर अभी अगर सरफेस के आसपास की बात करूंगा, प्लैनेट के सरफेस के अगर आसपास की बात करूंगा तो आर जो होगा ना वो उस प्लैनेट का रेडियस हो जाएगा, ठीक है। सर अगर सरफेस के मैं दूर चला गया तो बेटा फिर उस पॉइंट की दूरी प्लैनेट के सेंटर से निकालनी पड़ेगी, ठीक है। अब वो मसला चेंज हो सकता है, ठीक है। ये वाला फंडा पूरा क्लियर हो गया। इस पर तो डिटेल में स्टडी करेंगे ग्रेविटेशन चैप्टर के अंदर, आपको बस प्लेलिस्ट को चेक करते हुए चलना है, ठीक है। बताओ भाई यहां तक का फंडा सुप्रीमली क्लियर हो चुका है क्या? ये वाली बात समझ में आ गई शानदार तरह से। 3 2 1 ready go, super clear super done. चले सर, ओके डन सर, ये वाला पूरा फंडा क्लियर हो गया। तो ग्रेविटेशनल फोर्स से जुड़े हुए सबसे चार इंपॉर्टेंट चीजें मैंने आपको पूरी क्लियर कर दी, ठीक है। पहले अपने पास में क्या हो गया था, ग्रेविटेशन, फिर क्या हो गया ग्रेविटी, फिर क्या हो गया एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, उसके बाद क्या आ गया था यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, ठीक है। अब एक सवाल आपका आ सकता है कि सर इस यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट की वैल्यू क्या होती है? यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट जो है इसकी वैल्यू क्या होती है, तो इसकी वैल्यू होती है बेटा 6.67, और ये कौन सी क्लास का कंटेंट चल रहा है, 11 का, तो 6.67 10 टू द पावर माइनस 11, और उसके बाद यूनिट क्या आ गई थी इसकी, newton metre square पर किलोग्राम स्क्वायर, ठीक है। इसको भी तुम चाहो तो अपने पिटारे के अंदर नोट डाउन कर लेना, पक्का। चले सर, ओके डन। स्क्रीनशॉट लेने का आपको पूरा मौका दिया गया था, है ना। चले ये अपना पूरा फंडा क्लियर हो चुका है। अगर इसको नहीं नोट किया बेटा तो इसको नोट करना सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। सब कुछ यहाँ पे लिख के रखा है आप लोग के लिए, कहीं से कहीं तक आप अटकेंगे नहीं। हो गया, चल। तो ये वाला फंडा आपके दिमाग में पूरा एकदम सटीक तरह से क्लियर हो चुका होगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी आपको इसके अंदर। तो अब आपको लेकर के आते हैं इसके अगले वाले पार्ट के ऊपर, ठीक है। अब आ चुका है इलेक्ट्रोस्टैटिक forces. क्या आ चुका है बेटा, इलेक्ट्रोस्टैटिक forces. जरा ध्यान देना, ग्रेविटेशनल forces जो थे ना वो थे बिटवीन मासेस, ठीक है, लेकिन जो इलेक्ट्रोस्टैटिक forces काम करते हैं वो काम करते हैं बिटवीन चार्जेस, ठीक है। पक्का पक्का पक्का। द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन और repulsion between any two charges. तो पहली बात तो क्या है भाई साहब कि ग्रेविटेशनल फोर्स काम करता है मासेस के बीच में और इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स काम करता है चार्जेस के बीच में। दूसरी सबसे खास बात क्या होती है कि ग्रेविटेशनल फोर्स का नेचर हमेशा होता है अट्रैक्टिव नेचर, लेकिन जहां तक आप बात करेंगे इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स का तो इलेक्ट्रो, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स का नेचर अट्रैक्टिव भी हो सकता है और रिपल्सिव भी हो सकता है। That depends entirely on the sign convention of the charges involve, ठीक है। कहने का मतलब क्या, अगर चार्जेस लाइक चार्जेस हैं, मतलब दोनों की वैल्यूज बिल्कुल बराबर बराबर है या दोनों का साइन कन्वेंशन मेजरली बराबर है, अगर दोनों प्लस के चार्जेस हैं तो उनके बीच में हमेशा रिपल्शन काम करेगा, अगर दोनों माइनस है तो वहां पर भी रिपल्शन काम करेगा। लेकिन अगर चार्जेस का साइन कन्वेंशन ऑपोजिट है एक प्लस है और एक माइनस है, तो अनलाइक चार्जेस के बीच में क्या होता है, अट्रैक्शन होता है। क्या आपके दिमाग में ये वाला फंडा सुप्रीमली क्लियर हो चुका है? तो बस एक सिंगल लाइन को ध्यान में रखो, like charges repel each other, unlike charges attract each other, it's as simple as that. Magnitude का मसला यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे पूरा मसला किसका है, साइन कन्वेंशन पर बेस्ड मसला है, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। चले उसके बाद क्या है, the force of attraction और repulsion between any two charges is evaluated by Coulomb's law, ठीक है। जैसे दो मासेस के बीच में कितना फोर्स ऑफ अट्रैक्शन काम करेगा वो निकालने का जो पूरा जिम्मेदारी थी किसके पास थी, वो न्यूटन्स लॉ ऑफ ग्रेविटेशन के पास। तो वैसे ही दो चार्जेस के बीच में कितना अट्रैक्टिव फोर्स काम कर रहा है या फिर कितना रिपल्सिव फोर्स काम कर रहा है, तो that amount of force is basically evaluated with the help of Coulomb's law. और मैं आपको जरा एक छोटी सी बात याद दिला दूँ, यार तुम मुझे बताओ यार कूलम किसकी यूनिट होती है, जल्दी बताओ। यूनिट जो है कूलम वो किसकी होती है, जल्दी बताओ कमेंट सेक्शन में, जल्दी। 3 2 1 ready go, super clear super done, आ जाओ बेटा। तो चार्ज, चार्ज की यूनिट होती है coulomb, it's as simple as that. इस बात को भूल मत जाना, ठीक है। चार्ज की यूनिट क्या होती है, coulomb, it's as simple as that, भूल ना जाना। आ जाओ, अब आता है मैटर कि भैया कूलम्स लॉ क्या होगा। तो कूलम लॉ से हम दरअसल निकालते क्या है, किसी भी दो चार्जेस के बीच में कितना फोर्स काम करेगा, भले वो अट्रैक्टिव फोर्स हो या भले वो रिपल्सिव फोर्स हो, लेकिन what is the value of the force acting between two charges अगर आपको निकालना है, उसके लिए आप कूलम के लॉ को यूज करते हैं, ठीक है। तो कूलम के लॉ में दरअसल क्या कहा जाता है, कूलम के लॉ में दरअसल ये कहा जाता है कि अगर अपने पास दो चार्जेस हैं, एक है अपने पास क्यू वन और दूसरा वाला अपने पास चार्ज है क्यू टू, तो उन दोनों के बीच में जो फोर्स काम करेगा, उन दोनों के बीच में जो फोर्स काम करेगा that is going to be proportional to क्या होता है भाई, देखो चार्ज अगर Q1 प्लस है माइनस है मुझे उससे मतलब नहीं है, मुझे निकालना होता है बस चार्ज का मॉड्यूलस, ठीक है। उसके बाद चार्ज Q2 है, वो प्लस है या माइनस है मुझे उससे मतलब नहीं है, मुझे बस निकालना होता है चार्जेस का मॉड्यूलस, ठीक है। तो जो फोर्स इनके बीच में काम करेगा वो दरअसल दोनों ही चार्जेस के प्रोडक्ट ऑफ मॉड्यूलस पर डिपेंड करता है। पहली बात तो ये हो गई, done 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 done, first equation done, ठीक है। दूसरा क्या होता है, ये भी इनवर्स स्क्वायर लॉ को फॉलो करेगा, इनवर्स स्क्वायर लॉ को फॉलो करेगा and this becomes inversely proportional to R का स्क्वायर, ठीक है। ये बन गया अपने पास दूसरी इक्वेशन। जैसे अपन दोनों इक्वेशंस को क्लब करेंगे तो हमें क्या समझ में आता है कि अच्छा F is proportional to क्या हो गया बेटा, Q1 का मॉड Q2 का मॉड अपॉन नीचे क्या आ जाएगा बेटा R का स्क्वायर। और जैसे अपन यहाँ पे इक्वल टू लगाते हैं तो आ जाता है एक प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट K। भाई ग्रेविटेशन वाले में प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट वाज जी, यहाँ पे होता है के, और सिर्फ यहाँ पे क्या भाई मैक्सिमम जगहों पे ना के होता है भाई, छोटा वाला के है, ठीक है। तो छोटा वाला K Q one Q two by R का स्क्वायर। अब अगर आप इसमें ट्वेल्थ क्लास में जाकर के इसके पूरे फंडे को चेक करेंगे ना, तो अभी अपन ने क्या चीज चेक कर ली, जो अपने पास इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स काम कर रहा है। अपन ने अभी क्या चेक कर लिया है कि अपने पास में अभी जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स काम कर रहा है उसका फॉर्मूला कितना आ चुका है सर, उसका फॉर्मूला आ चुका है F is equal to K उसके बाद ऑब्वियसली चार्जेस का मॉड्यूलस, ठीक है, का प्रोडक्ट, और नीचे क्या आएगा आर का स्क्वायर। यहाँ पे जो के होता है वो क्या होता है, जरा गौर फरमाना। यहाँ पर जो के होता है वो के क्या होता है, ये होता है sir one by four pi epsilon naught, ठीक है। तो यहाँ पर जो के होता है ना, ये के क्या होता है, ये होता है वन बाई चार पाई एप्सिलॉन नॉट। और जरा मैं आपको बताऊं बेटा कि जो ये एप्सिलॉन नॉट है, इस एप्सिलॉन नॉट का मतलब क्या होता है, इस एप्सिलॉन नॉट का मतलब होता है absolute permittivity of free space. इसका मतलब ये होता है, ये क्लास ट्वेल्थ का पहला फॉर्मूला है, ठीक है, क्लास ट्वेल्थ का पहला सबसे इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है ये। तो यहाँ पे जो एप्सिलॉन नॉट है इसका मतलब होता है absolute permittivity of free space या एयर या वैक्यूम। इसका मतलब ये होता है कि एयर फ्री स्पेस या वैक्यूम कितना परमिट करेगा इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस को अपने थ्रू पास करने के लिए, ठीक है। तो that is basically a measure which is given by epsilon naught. इसको पूरा नाम देके रखा है absolute permittivity of free space, ठीक है। क्लास ट्वेल्थ का टॉपिक है लेकिन common forces में यहां पे आता है, ठीक है, absolute permittivity of free space. अब एक बात जरा सुनना भाई, इसकी कुछ वैल्यू तो होती है। तुम एक बात मेरे को बताओ, gravitational constant, universal gravitational constant की वैल्यू क्या आ गई थी सर? वो आ गई थी 6.67 10 टू दी पावर, पावर में बच्चे अटकते हैं तो मैंने क्या कहा था बेटा, ग्रेविटेशन कौन सी क्लास का का चैप्टर का टॉपिक है, ठीक है। तो तुम बोलोगे सर ग्रेविटेशन जो है वो class 11th में आता है। मैंने बोला बढ़िया, 10 टू दी पावर माइनस इलेवन वहां पे चिपका करके आ जाना। उसी तरह से ये आता है क्लास ट्वेल्थ में, तो याद रख लेना इसको। देखो भैया नंबर तो एट पॉइंट एट फाइव है, टेन टू दी पावर माइनस का ट्वेल्व, तुम यहाँ पे अटक मत जाओ, इसीलिए तुमको मैंने ये बता दिया है, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं होती है, ठीक है। यहाँ पे क्या हो जाएगा, coulomb square पर न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, ठीक है। यहीं से निकालिए इस वाले बेसिक फॉर्मूले से, कोई दिक्कत नहीं है। के खोलेंगे one by four pi epsilon naught, epsilon naught को वहां फेंक देंगे तो coulomb square upon newton upon metre square, it's as simple as that. अब तुम्हें कोई दिक्कत तो नहीं इसके अंदर, जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लो, उसको नोट डाउन कर लो, फिर अपन कहानी में आगे बढ़ते हैं। हो गया, three two one ready go, super clear super done. चले भैया ये वाला फंडा पूरा क्लियर हो चुका है, आगे बढ़ो आगे बढ़ो आगे बढ़ो। तो common forces के अंदर अपने पास अभी था इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, ठीक है। चलो अब आता है मैग्नेटिक फोर्स, ठीक है। तो भाई मैग्नेटिक फोर्स क्या होता है यार, देखो यार मैग्नेट में भी पोल्स होते थे, ठीक है। कौन कौन से, नॉर्थ पोल और साउथ पोल। और वहां पे क्या मसला था, अगर लाइक पोल्स हैं, जैसे मान ले नॉर्थ वाला और नॉर्थ वाला अगर पास पास आ गया, ठीक है, तो यहाँ पे क्या होगा सर, यहाँ पे होगा रिपल्शन, ठीक है। मैंने बोला कि यार नॉर्थ वाला और साउथ वाला पास पास आ गया तो यहाँ पे क्या होगा, अट्रैक्शन। मैंने बोला साउथ वाला और साउथ वाला पास पास आ गया सर, यहाँ पे होगा रिपल्शन। जिसका सीधा साधा मतलब क्या है कि अगर लाइक चार्जेस हैं, ठीक है, नॉर्थ और नॉर्थ वाला पास है, साउथ और साउथ वाला पास है, तो अगर लाइक चार्जेस है तो उनके बीच में क्या होता है, रिपल्शन होता है। और अगर अनलाइक चार्जेस है, एक नॉर्थ है एक साउथ है, तो वहां पे होता है अट्रैक्शन। ये कौन सा फोर्स है भैया, ये मैग्नेटिक फोर्स काम करेगा, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है। कौन सा फोर्स काम करेगा, मैग्नेटिक फोर्स काम करेगा। अब यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, magnetic force can be defined as the force of attraction between फोर्स ऑफ अट्रैक्शन या रिपल्शन भी हो सकता है बिटवीन टू मैग्नेटिक पोल्स। किसी भी दो मैग्नेटिक पोल्स के बीच में अट्रैक्शन या रिपल्शन जो काम करेगा that is basically called as magnetic force. It's as simple as that, ठीक है। Magnetic force is also the force which acts on a charge particle moving inside a magnetic field, ठीक है, moving inside a magnetic field. अब जरा ध्यान देना भाई, पहली बात तो ये समझो मैग्नेटिक फील्ड अगर की मैं बात करूं, ठीक है, मान ले मैग्नेटिक फील्ड किसने प्रोड्यूस करी है, मानना क्या है, ऑब्वियसली किसी मैग्नेट ने प्रोड्यूस करी होगी। हालांकि क्लास टेंथ में हम पढ़ चुके हैं कि करंट कैरिंग वायर के आसपास भी क्या प्रोड्यूस होती है, मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होती है, लेकिन अभी के लिए इत्मीनान से मैं बस ये मान रहा हूं कि मेरे पास तो एक मैग्नेट था, इसने प्रोड्यूस करी अपने आसपास क्या, मैग्नेटिक फील्ड, ठीक है। जितना मैं पास आऊंगा ना मैग्नेट के, उतनी मैग्नेटिक फील्ड की जो स्ट्रेंथ है वो बढ़ती जाएगी, और जितना मैं दूर जाऊंगा मैग्नेट से उतनी मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ जो है वो कम होती जाएगी, ठीक है। तो यहां से मुझे एक बात समझ में आती है कि अगर मैं कैपिटल बी नाम की एक चीज ले लूं तो इसे कहा जाता है strength of magnetic field induction, ठीक है। इसे कहा जाता है बेटा स्ट्रेंथ ऑफ, इसे कहा जाता है बेटा strength of magnetic field induction, ठीक है। बी का मतलब क्या हो जाता है, strength of magnetic field induction. बोलो हाँ कि ना, ठीक है सर, पक्का, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। इस बात को डाल लो अपने दिमाग में अच्छे से, इसमें कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं होनी चाहिए। बी का मतलब होता है मैग्नेटिक फील्ड इंडक्शन या strength of magnetic field induction, ठीक है। जैसे मान ले फॉर एग्जाम्पल मैं अगर ऐसा कर लेता हूँ कि मेरे पास ना मान ले ऐसे एक सेटअप यहाँ पर है और मान लेते हैं एक सेटअप मेरे पास में चलो यहाँ पर है, ठीक है। अब देख यहाँ पे क्या है, ये जो है ना ये दरअसल नॉर्थ पोल है और ये जो है ये दरअसल साउथ पोल है, ठीक है। अब तुम सबको पता है कि सर नॉर्थ साउथ में क्या होता है, अट्रैक्शन, ठीक है। बट ये क्या है, दोनों पोल्स काफी भारी हैं, दोनों एकदम टिक करके रखे हुए हैं जमीन के ऊपर, तो फिर ये चिपकने चिपकेंगे नहीं फिलहाल, ठीक है। तो ये भी एकदम सॉलिड, ये भी एकदम सॉलिड, ये भी एकदम भारी, ये भी एकदम भारी, तो अट्रैक्शन मैग्नेटिक मतलब मैग्नेटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन काम तो करेगा, लेकिन यहाँ पे फ्रिक्शन इतना ज्यादा है, ऊपर से उसका वेट इतना ज्यादा है, तो ये मूव नहीं करने वाले, ठीक है, ऐसा अपन ने मान लिया। लेकिन क्या है कि मैग्नेट का जो काम होता है वो क्या होता है, मैग्नेटिक फील्ड तो प्रोड्यूस करेगा, ठीक है। तो मैग्नेटिक फील्ड में खास बात क्या होती है बेटा, हम पढ़ चुके हैं क्लास टेंथ में इस चीज़ को, लेकिन मैं ट्वेल्थ में भी करवाऊंगा इसको, बेफिक्र है ना। लेकिन अभी तुम्हें जो तुम टेंथ में पढ़ चुके हो उतना ही अगर तुमको याद होगा तो काफ़ी रहेगा, ठीक है। सर क्या चीज़ इसमें याद करने लायक थी बेटा, ये था कि मैग्नेटिक फील्ड लाइन जो होती है ना वो नॉर्थ से निकलती है और साउथ में जाती है, बोलो हाँ पक्का। मैग्नेटिक फील्ड लाइन जो होती है वो नॉर्थ से निकलती है और कहाँ जाती है बेटा, साउथ में जाती है, ठीक है। अब देख क्या होता है, सुनना मेरी बात को अच्छे से।
मान ले एक चार्ज पार्टिकल है, किसकी बात कर रहे हो सर? मैं बात कर रहा हूँ बेटा मैग्नेटिक फोर्स की। किसकी बात कर रहा हूँ बेटा मैं? मैं बात करने वाला हूँ मैग्नेटिक फोर्स की, ठीक है। तो मान ले कि अभी तेरे पास में एक चार्ज पार्टिकल है, ठीक है, इसका चार्ज है क्यू के बराबर, है ना। अब क्या है, जो राइट में जा रहा है ना, राइट में क्या जा रही है, मैग्नेटिक फील्ड लाइन जा रही है। तो राइट में क्या जाएंगी बेटा, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस। मैं इसको थोड़ा सा इसके रिस्पेक्ट में बात कर रहा हूँ, देखो वो निकल चुकी है मैग्नेटिक फील्ड लाइंस, बट क्या है ना कि मैं दरअसल इस चार्ज के रिस्पेक्ट में बात कर रहा हूँ, तो मेरे को पूरा फोकस एकदम करने देना इसके ऊपर, ठीक है। मैं अभी बात कर रहा हूँ सिर्फ और सिर्फ इस चार्ज के रिस्पेक्ट में, तो बाकायदा तीर निकल चुका है पूरा मैग्नेटिक फील्ड लाइन का, ठीक है। जाने दो इस तरफ मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को, ठीक है, वेक्टर क्वांटिटी ऑब्वियसली। अब क्या है कि अगर मैंने इस चार्ज पार्टिकल को ना मान ले कुछ एंगल के साथ अगर मैंने यहाँ पर फेंक दिया, ठीक है, अगर मैंने इस चार्ज पार्टिकल को कुछ एंगल के साथ अगर यहाँ पर इस एक्सिस इस डायरेक्शन में वेलोसिटी दे दी है, तो देख क्या होता है, जब ये चार्ज मोशन में आएगा तो अपने आसपास क्या है, चार्ज जब मोशन में आएगा तो करंट प्रोड्यूस करेगा। और हम क्लास टेंथ में पढ़ चुके हैं मैग्नेटिक इफेक्ट्स ऑफ करंट, जिसका पूरा सार ये था कि किसी भी वायर में से अगर करंट पास करेगा तो वो वायर अपने आसपास क्या प्रोड्यूस करता है बेटा, मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करता है sir, it's as simple as that, ठीक है। अब जरा गौर करना, तो वो तो एग्जांपल वायर का था, और वायर के अंदर भी क्या हो रहा है, चार्जेस का ही फ्लो हो रहा है। तो अगर मैं सीधे यहाँ पे उठा के ये ले आऊं कि एक चार्ज को मैंने फेंक दिया विद अ वेलोसिटी we, तो इसके आसपास भी क्या होगा बेटा, इसके आसपास भी क्या होगा, एक तरह का मैग्नेटिक फील्ड का प्रोडक्शन हो जाएगा। अब यहाँ पे दो तरह की मैग्नेटिक फील्ड हो गई है सर, कौन सी? बी वाली थी एक्सटर्नली प्रोड्यूस मैग्नेटिक फील्ड, ठीक है, बी वाली क्या थी, एक्सटर्नली प्रोड्यूस मैग्नेटिक फील्ड। और जब मैंने इस चार्ज को फेंका तो ये इसके आसपास भी एक तरह की मैग्नेटिक फील्ड जो है वो प्रोड्यूस हो जाएगी, इसके आसपास भी क्या है, एक तरह की मैग्नेटिक फील्ड जो है वो प्रोड्यूस हो जाएगी। और जब इसके आसपास मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हो जाएगी तो क्या हो गया, ये हो जाएगा इंटरनल मैग्नेटिक फील्ड, ये क्या हो जाएगा, इंटरनल मैग्नेटिक फील्ड। और अब पूरी कहानी में दो तरह की मैग्नेटिक फील्ड है, व्हाइट वाली एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड, ग्रीन वाली इंटरनल मैग्नेटिक फील्ड। जब दोनों मैग्नेटिक फील्ड्स के बीच में इंटरैक्शन होगा, फिर से बोल रहा हूं, जब दोनों तरह की मैग्नेटिक फील्ड्स के बीच में इंटरैक्शन होगा तो वहां पे काम करेगा एक फोर्स। फिर से बोल दूं, जब दोनों मैग्नेटिक फील्ड्स के बीच में इंटरैक्शन होगा तो वहां पे काम करेगा एक मैग्नेटिक फोर्स। और कैसे निकलता है बेटा वो मैग्नेटिक फोर्स, जरा ध्यान देना, कैसे निकलता है वो मैग्नेटिक फोर्स, जरा ध्यान देना। तो उस फोर्स का फॉर्मूला होता है F is equal to Q V B sine theta. अब तुम बोलोगे सर ये साइन थीटा कहां से आ गया, तो बेटा एक काम करो, इस फॉर्मूले को ना दरअसल थोड़ा सा और प्यार से लिखो। सर प्यार से कैसे लिखेंगे इसको बेटा, F is a vector quantity, ठीक है, मैंने बोला बहुत बढ़िया, क्यू को रखा बाहर, उसके बाद देख क्या होता है, वी क्रॉस बी, पहली बात समझना भाई, दो वेक्टर्स का जो क्रॉस प्रोडक्ट है that is absolutely going to give you a vector quantity only, ठीक है। Cross product is basically a vector product. तो अगर आपने किसी दो वेक्टर्स का क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर दिया है तो आपको सिर्फ और सिर्फ ओनली एंड ओनली एक वेक्टर क्वांटिटी मिल सकती है, it's as simple as that. लेकिन वहीं अगर मैं किसी दो वेक्टर्स का डॉट मल्टीप्लिकेशन कर दूं, डॉट प्रोडक्ट निकाल लूं, तो dot product is basically a scalar product. लेकिन हमें स्केलर से मतलब नहीं है, हमें पहले से पता है कि our product is basically a vector quantity, therefore it has to be a cross multiplication. It's as simple as that. Done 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 हो चुका है सीन। मेरे ख्याल से यहां तक कोई भी दिक्कत आपको बिल्कुल भी नहीं आ रही होगी, ठीक है। तो ये अपने पास कहानी होती है। और जो थीटा एंगल के बारे में तुम पूछताछ कर रहे थे बेटा, ये वेलोसिटी वेक्टर, उसको ऐसे कर देता हूं, यस, ठीक है, ये वेलोसिटी वेक्टर और ये मैग्नेटिक फील्ड लाइंस के बीच में ये जो एंगल आपको यहाँ पे बनता हुआ नजर आ रहा है, ये जो एंगल आपको बनता हुआ नजर आ रहा है, इस एंगल को कहा जाता है theta. It's as simple as that, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। जल्दी से इस पूरी कहानी का आप स्क्रीनशॉट लेंगे, जल्दी से इस पूरी कहानी का आप स्क्रीनशॉट लेंगे, फिर आपको आगे लेकर के चलते हैं, ठीक है। हो गया बेटा, पक्का पूरा फंडा क्लियर है? यस सर, पूरा क्लियर है। तो this was all about magnetic force, ठीक है। इसका आप लोगों ने स्क्रीनशॉट नहीं लिया है तो इसका भी स्क्रीनशॉट लो जल्दी। 3 2 1 ready go, super clear and super done. चलें सर आगे बढ़ेंगे। Okay, magnetic force between two, magnetic force between two magnetic poles, ठीक है भाई। हर पोल के पास क्या होती है, पोल की स्ट्रेंथ होती है, ठीक है। जैसे मान ले ये साउथ पोल है, ये नॉर्थ पोल है, ठीक है। तो हर मैग्नेटिक, हर मैग्नेटिक पोल के पास ना उसकी खुद की स्ट्रेंथ होती है और उसे कहा जाता है मैग्नेटिक पोल स्ट्रेंथ। क्या बोलते हैं उसको? Magnetic pole strength. तो M one is the magnetic pole strength, M one is the magnetic pole strength of first pole. भाई देख फॉर्मूला पूरा मैच करता है इलेक्ट्रोस्टैटिक से, मतलब चार्जेस के बीच में जो forces काम कर रहे थे ना बेटा, वहां पे कैसा फॉर्मूला आया था, K Q one Q two by R का स्क्वायर, बस वैसे ही फॉर्मूला यहां पर भी मैच करेगा, ठीक है। एम टू क्या हो जाता है बेटा, magnetic pole strength of second pole, ठीक है, magnetic pole strength of second pole. अब जरा ध्यान देना, तो यहां पर जो फोर्स काम करेगा, यहां पर जो फोर्स काम करेगा, इसका फॉर्मूला क्या होएगा, के तो रहेगा, लेकिन ये वाला जो के है ना, ये one by four pi epsilon naught नहीं रहता है। आगे बढ़ेंगे, क्या रहता है वो तो बता दूंगा। फिर उसके बाद क्या, दोनों पोल्स की स्ट्रेंथ, यहाँ पे मॉड्यूलस लेने की जरूरत नहीं है, और उसके बाद उन दोनों पोल स्ट्रेंथ के बीच की दूरियां, यहाँ पर भी कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जो के रहता है बेटा वो क्या रहेगा, जरा गौर फरमाना। जो के रहता है ना वो के क्या रहेगा, जरा गौर फरमाना। तो के रहता है mu naught by four pi. अब भाई अपन ने इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में क्या पढ़ के रखा है कि sir one by four pi epsilon naught होता है, तो one by four pi epsilon naught तो होता है इलेक्ट्रोस्टैटिक में, यहाँ पे कुछ अलग है। वहां पे भैया एप्सिलॉन नॉट का मतलब क्या था सर, उसका मतलब था absolute permittivity of free space. लेकिन यहाँ पे जो म्यू नॉट है इसका मतलब क्या होता है, तो म्यू नॉट का मतलब होता है absolute वहां पे था परमिटिविटी, यहां पे होता है परमिएबिलिटी, ठीक है। Absolute permeability, absolute permeability of free space. क्या बोला? Absolute permeability of free space, it's as simple as that. इसका मतलब क्या होता है ना कि कोई भी फ्री स्पेस, एयर या वैक्यूम, ठीक है, वो कितना अलाउ करेगा मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को पास थ्रू करने के लिए, ठीक है। तो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को पास थ्रू करने के लिए कितना अलाउ करेगा, उसके मेजर को कहा जाता है absolute permeability of free space, ठीक है। और इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस को पास करने के लिए कितना अलाउ करेगा एयर, फ्री स्पेस या वैक्यूम, उसके मेजर को कहा जाता है एब्सोल्यूट परमिटिविटी, ठीक है। तो ध्यान रखना, परमिटिविटी अलग कहानी होती है, परमिएबिलिटी अलग कहानी होती है। परमिटिविटी की बात करेंगे आप जब आप इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन से कंसर्न्ड होंगे, और परमिएबिलिटी की आप बात करेंगे जब आप मैग्नेटिक फील्ड लाइन से कंसर्न्ड होंगे। अब इसकी वैल्यू क्या होती है, तो म्यू नॉट की वैल्यू होती है चार पाई। सर बस चार पाई नहीं बेटा, रुक तो जाओ, चार पाई दस की पावर माइनस सात, it's as simple as that. अब लो भैया इस पूरी कहानी का स्क्रीनशॉट, ठीक है। अब लो इस पूरी कहानी का screenshot, three two one ready go, super clear super done. चलें आगे बढ़े, ठीक है। अब आते हैं भाई न्यूक्लियर forces के ऊपर, ठीक है। न्यूक्लियर forces जो होते हैं ना भाई साहब, वो होते हैं स्ट्रॉन्गेस्ट forces ऑफ नेचर, ठीक है। और न्यूक्लियर फोर्स दरअसल वो फोर्स होता है जिस फोर्स की बदौलत न्यूक्लियस जो है वो सारे प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स को अपने अंदर पूरा बांध करके रखता है, ठीक है। इसके बावजूद कि प्रोटॉन्स के बीच में रिपल्शन हो रहा होता है, तो वो रिपल्शन झेलने के बावजूद जो न्यूक्लियस है वो सारे प्रोटॉन्स को अलॉन्ग विथ न्यूट्रॉन्स के साथ पूरा बांध करके रखता है। तो वो जिस अमाउंट का फोर्स लगता है ना, वो बहुत तगड़ा फोर्स होता है बेटा, उसे कहा जाता है न्यूक्लियर फोर्स। क्या बोलते हैं उसको? उसको कहते हैं बेटा न्यूक्लियर फोर्स। तो क्या लिखा है सर यहाँ पे? The force with which all the nucleons are binded well inside the nucleus is called as the nuclear force. ये वाला फंडा पूरा क्लियर है। दूसरा क्या होता है न्यूक्लियर forces, दूसरा क्या होता है, nuclear forces are considered to be the strongest forces of nature. Nuclear forces are considered to be the strongest forces of nature, it's as simple as that, ठीक है। अब देख लें, मान लें फॉर एग्जांपल पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन के अलावा बता रहा हूं, मान ली ये अपने पास एक न्यूक्लियस का एम्बॉडीमेंट है, ठीक है। ये क्या अपने पास एक न्यूक्लियस का एम्बॉडीमेंट है। अब यहां पे क्या है भाई साहब, प्रोटॉन्स। कोई बोल मत देना इलेक्ट्रॉन्स भाई, कोई इलेक्ट्रॉन बोल मत देना, ठीक है। इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के अंदर होता है, इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के बाहर होता है यार। कैसी बातें कर दी तुमने यार। एक दो तीन चार पांच छह, अब अंदर न्यूट्रॉन्स भी तो होंगे।
न्यूट्रॉन्स मतलब न्यूट्रॉन, इनके पास कोई भी चार्ज नहीं होता, ठीक है। तो अब क्या होता है ना, जरा गौर करना, इस न्यूक्लियस ने सारे के सारे प्रोटॉन्स को दबा करके रखा अपने अंदर, जबकि आप जानते हैं कि प्रोटॉन्स के बीच में क्या होता है, रिपल्शन। लेकिन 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 उस प्रोटॉन्स के बीच में इंटरप्रोटॉनिक रिपल्शन होने के बावजूद न्यूक्लियस ने जिस कैपेसिटी, जिस शानदार स्ट्रेंथ के साथ सारे के सारे चीजों को इकट्ठा बाँध करके रखा है एक ही परिवार के अंदर, उस फोर्स को कहा जाता है न्यूक्लियर फोर्स। बहुत ही तगड़ा फोर्स होता है बेटा, स्ट्रॉन्गेस्ट forces ऑफ नेचर। तो ये रहेगा अपने पास का पूरा का पूरा रिप्रेजेंटेशन, पूरा का पूरा थ्योरी आपके सामने प्रस्तुत कर दी गई है। मेरे ख्याल से आपको ये कहानी पूरी शानदार तरह से समझ में आ गई होगी, बोलो हाँ, ठीक है। चलें आगे बढ़ें। अब आता है फ्रिक्शनल फोर्स की बारी, ठीक है। तो फ्रिक्शनल फोर्स में क्या होता है बेटा, जैसे मान लो कोई बॉडी अगर यहाँ पे रखी हुई है, ठीक है, मैंने कोई फोर्स अप्लाई नहीं करा तो उसके ऊपर कोई फ्रिक्शन फोर्स भी काम नहीं करेगा, ठीक है। लेकिन जैसे मैंने इसको हल्का सा मूव करवाने का ट्राई करा, मान ले मैंने 10 न्यूटन का फोर्स अप्लाई करा लेकिन बॉडी मूव नहीं करी, इसका मतलब क्या कि 10 का मैंने फोर्स तो अप्लाई करा लेकिन कुछ है जो मुझे दिख नहीं रहा है और उसी ने मेरे इस फोर्स को काट के बराबर जीरो कर दिया, ठीक है। भाई मैं 10 का फोर्स अप्लाई कर रहा हूं, अगर सिर्फ 10 का ही फोर्स बॉडी पे काम कर रहा होता तो बॉडी इस 10 के फोर्स के साथ साथ बॉडी मोशन में आ जाती, एब्सोल्युटली मोशन में आती, इसमें कोई शक नहीं है। कैसे? फोर्स इक्वल टू क्या होता है, mass into acceleration, A is equal to क्या होता है, एफ बाई एम, ठीक है। मैंने कितना फोर्स अप्लाई करा, 10, बॉडी का मास कितना है, चल बॉडी का मास मान लेते हैं 100 केजी, तो भैया 0.1 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर का भी एक्सेलरेशन तो होना चाहिए था ना। लेकिन क्या हो रहा है कि मैं फोर्स तो अप्लाई कर रहा हूं 10, पहली बात तो अप्लाइड फोर्स को आपसे पी से करेंगे रिप्रेजेंट, ठीक है। मैंने अप्लाई तो कर दिया चल फोर्स 10 के बराबर, लेकिन क्या इस बॉडी में मोशन आया? नहीं आया। इसका मतलब क्या, क्या ये वाला फॉर्मूला गलत है? कैसी बातें कर रहे हो, ये वाला फॉर्मूला गलत नहीं है, ठीक है। तुमने फोर्स 10 का अप्लाई करा लेकिन कुछ था ऐसा इनविजिबल, इनविजिबल जो तुम्हारे फोर्स को अपोज कर गया, तो तुम्हें लगा कि तुमने 10 का फोर्स अप्लाई करा लेकिन नीचे ही नीचे तुम्हारा फोर्स कैंसिल आउट हो चुका था। और ये कारनामा किसने करा? ये कारनामा करा फ्रिक्शन ने, ठीक है। तो जब भी आप किसी बॉडी पे ना फोर्स अप्लाई करते हो, ये बंदा फोर्स तो अप्लाई कर ही रहा है ना, this is the direction of pulling force, मतलब अप्लाइड फोर्स, ठीक है। लेकिन क्या इस फोर्स के इफेक्ट में ये बॉडी मूव कर रही है? भाई अभी तो मूव नहीं कर रही है, क्यों? बिकॉज इस पे एक फोर्स काम करेगा पीछे की तरफ, वो होगा frictional force. It's as simple as that, ठीक है। फ्रिक्शनल फोर्स की एक लिमिट होती है, फ्रिक्शनल फोर्स एक लिमिट तक ही काम कर सकता है, ऐसा नहीं है कि हमेशा आपके अप्लाइड फोर्स के बराबर फ्रिक्शनल फोर्स हो जाए, ठीक है। फ्रिक्शनल फोर्स आपके अप्लाइड फोर्स के बराबर ही कुछ हद तक ही कर सकता है, ठीक है। फ्रिक्शनल फोर्स आपके अप्लाइड फोर्स के बराबर ही जो है वो कुछ हद तक ही कर सकता है, उसके बियॉन्ड नहीं कर सकता, बिकॉज इसकी कुछ लिमिट होती है कि उतने लिमिट तक ही काम करेगा, और उस लिमिट को कहा जाता है फिर लिमिटिंग फ्रिक्शन।
आया समझ? आया समझ? अगर तुम्हारा अप्लाइड फोर्स लिमिटिंग फ्रिक्शन से ऊपर हो गया, मैं फिर से बोलता हूं बेटा, अगर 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 तुम्हारा अप्लाइड फोर्स जो है, जो फोर्स तुमने अप्लाई करा है, अगर तुम्हारा अप्लाइड फोर्स जो है वो फ्रिक्शनल फोर्स के लिमिट से ऊपर हो गया, अगर आप, तुम्हारा अप्लाइड फोर्स जो है वो लिमिटिंग फ्रिक्शनल फोर्स से ज़्यादा हो गया, तो बॉडी जो है ना फिर वो मोशन में आ जाती है, ठीक है। आया समझ कि नहीं आ गया? पक्का पूरा फंडा क्लियर है बेटा। तो ये अपने पास होता है फ्रिक्शनल फोर्स का basic basic idea, frictional force का बेसिक बेसिक आइडिया। और ज़रा मैं तुमको यहाँ पे एक बहुत ही प्यारी सी बात बता दूं, अगर मैं इस बॉडी की तुमसे बात करूं, ठीक है, ये बॉडी किसी ग्राउंड सरफेस पे तो होगी, ये जो बॉडी है ये एब्सोल्युटली किसी ग्राउंड पर है, ठीक है। तो मान लेते हैं कि ये माना अपन ने, और आदमी भी तो होगा ग्राउंड पर ही, ठीक है। अरे तो मैचिंग मैचिंग हो गया भाई इसका टी शर्ट के साथ, ठीक है। अब देख क्या होता है बेटा, इसका जो वेट है ना वो वेट काम करेगा नीचे की तरफ एब्सोल्युटली, ठीक है। तो इस पूरे ब्लॉक का अपन मानते हैं चल सेंटर ऑफ मास, ठीक है। चलो आपको पक्का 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 इस पूरे ब्लॉक का मान लिया अपन ने सेंटर ऑफ मास, ठीक है। अब ये सेंटर ऑफ मास से मैं कर दूंगा डायरेक्ट यहाँ पे क्या, बॉडी का वेट, ठीक है। सेंटर ऑफ मास से मैंने कर दिया यहाँ पे डायरेक्ट क्या, बॉडी का वेट, और बॉडी का वेट क्या होता है बेटा, एम जी के बराबर। बोलो कोई दिक्कत वाली बात है क्या? नहीं सर, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। Now for every action there is an equal and opposite reaction, बात तो सही है। Now for every action there is an equal and opposite reaction, तो ऊपर काम करेगा reaction force, sir reaction force को बोल देंगे आर। ये वाली बात भी बिल्कुल सही है, ठीक है। अब पता है क्या होता है, जो फ्रिक्शनल फोर्स होता है ना वो बेटा रिएक्शन फोर्स पर डिपेंड करता है। पहली बात जरा इस बात को क्लियर कर लेते हैं कि जो पुलिंग फोर्स है, पुलिंग फोर्स का बेसिकली मतलब क्या होता है, अप्लाइड फोर्स। पुलिंग फोर्स का बेसिकली, पुलिंग फोर्स का बेसिकली मतलब क्या होता है, पुलिंग फोर्स का बेसिकली मतलब होता है अप्लाइड फोर्स, ठीक है। तो अप्लाइड फोर्स को क्या मैं पी से करूं रिप्रेजेंट? जी सर, अप्लाइड फोर्स को पी से कर दो रिप्रेजेंट, तो जो फ्रिक्शनल फोर्स होगा उसको एफ से किया जाएगा रिप्रेजेंट। हाँ सर बिल्कुल सही बात है, जो फ्रिक्शनल फोर्स होगा ना उसको फिर अपन एफ से करेंगे रिप्रेजेंट, कर दिया, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब देख क्या होता है ना कि इसमें लॉ ऑफ लिमिटिंग फ्रिक्शन के अनुसार जो फ्रिक्शनल फोर्स होता है this is basically proportional to the normal reaction force, ठीक है। अब नॉर्मल रिएक्शन फोर्स में खास बात क्या होती है कि इसका नाम नॉर्मल रिएक्शन क्यों पड़ गया, because this force is always perpendicular to the given surface. This force is basically always perpendicular to the given surface. भरोसा अगर ना हो तो जरा यहां देखो, जैसे मान ले अगर ब्लॉक यहाँ, अगर एक अपने पास एक ग्राउंड मान लिया मैंने, ठीक है, अगर मैंने ग्राउंड के ऊपर, अ, कौन से कलर से करें, हाँ जी, अगर मैंने ग्राउंड के ऊपर एक ब्लॉक को रख दिया ऐसे, ठीक है, तो क्या होगा, इसका वेट काम करेगा नीचे की तरफ, ठीक है, इसका वेट काम करेगा नीचे की तरफ और इसका रिएक्शन फोर्स काम करेगा ऊपर की तरफ, बोलो हाँ कि ना, ठीक है, इसका वेट काम करेगा नीचे की तरफ और इसका रिएक्शन फोर्स काम करेगा ऊपर की तरफ। It's as simple as that. Reaction force को बोलेंगे आर और वेट को बोलेंगे एम जी, ठीक है। देख भाई एम जी जो है ना वो तो हमेशा हमेशा ऐसे ही काम करेगा परपेंडिकुलरली डाउनवर्ड्स। एम जी हमेशा हमेशा कैसे काम करेगा, वर्टिकली डाउनवर्ड्स। लेकिन मसला क्या है ना, रिएक्शन फोर्स का मेन मसला है, ठीक है।
सबसे इंपॉर्टेंट जो मसला है ना बेटा वो रिएक्शन फोर्स का है, क्योंकि रिएक्शन फोर्स हमेशा वर्टिकली अपवर्ड काम नहीं करता। इसके लिए कहानी जरा बुननी पड़ती है, ठीक है। दो मिनट ध्यान दो, कहानी मैं पूरी अभी क्लियर कर दूंगा तुम्हारे सामने, बस जरा ध्यान देते हुए चलना। मान ले अब ये बॉक्स जो है ना वो ऐसे रखा हुआ है, मान ले ये जो बॉक्स है बेटा अब वो रखा हुआ है ऐसे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। देखो भैया क्या होता है, इसका जो वेट काम करेगा वो तो बिल्कुल काम करेगा परपेंडिकुलरली या वर्टिकली डाउनवर्ड्स, ठीक है। तो वेट काम करेगा इसका vertically downwards, it's as simple as that. But सबसे पहली बात क्या बेटा, यहाँ पे रिएक्शन फोर्स जो होता है ना, वो रिएक्शन फोर्स ऐसा मत कर देना कि तुम बोलोगे सर रिएक्शन फोर्स जो है वो काम करेगा इस पे ऐसे करके, ना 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 ना, ऐसे नहीं काम करेगा रिएक्शन फोर्स। क्यों? बिकॉज रिएक्शन फोर्स जो होता है ना दैट इज बेसिकली नॉर्मल या perpendicular to the surface. Surface था ऐसा तो यहां पे काम करेगा रिएक्शन फोर्स कुछ इस तरह। आया क्या समझ? रिएक्शन फोर्स जो है बेटा वो ऐसे काम करेगा कुछ इस तरह। तो रिएक्शन फोर्स के लिए आप इसमें सिर्फ आर लिख दीजिए, it's as simple as that, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। पक्का इतना पूरा फंडा क्लियर है आप लोग को? तो reaction force is always perpendicular to the given surface, it's as simple as that. यही बात आपको बतानी थी। क्लियर हो गया पक्का? पूरा फंडा क्लियर हो गया? चले सर, ओके, ये वाला फंडा क्लियर हो चुका है। तो अब एक काम करो बेटा, यहाँ पे F is proportional to क्या हो चुका है, R हो चुका है। अब अगर आप यहाँ पे फोकस करोगे ना, R is basically mg के बराबर, ठीक है। R किसके बराबर होता है बेटा, mg के बराबर। तो F is proportional to R, R is basically mg। अब जैसे मैं यहाँ पे इक्वल टू लगाता हूं तो mg तो रहेगा, लेकिन mg से पहले यहाँ पे आ जाता है एक प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट जिसे कहा जाता है म्यू, ठीक है। mg से पहले यहाँ पे आ जाएगा प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट जिसे कहा जाता है म्यू, और म्यू का मतलब क्या होता है, कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन। म्यू का मतलब क्या होता है बेटा, म्यू का मतलब होता है सर कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन। ये स्टैटिक फ्रिक्शन का कोएफिशिएंट भी हो सकता है और काइनेटिक फ्रिक्शन का भी कोएफिशिएंट हो सकता है। It's as simple as that. जल्दी से इस पूरी कहानी का स्क्रीनशॉट ले लो। चलिए ठीक है फिर, बहुत शानदार, ये सब चीजें आप लोगों ने अच्छे से नोट कर ली होंगी। अब जरा कहानी में आपको आगे लेकर के चलते हैं, ठीक है। ये बात करी फ्रिक्शन की, अब जरा कुछ लॉज ऑफ फ्रिक्शन है वो जरा देख लिए जाए, जिन पर कि पूरा फ्रिक्शन का पूरा कॉन्सेप्ट आगे बढ़ने वाला होता है, ठीक है। तो क्या लिखा है, the force of friction is directly proportional to the normal reaction between the two surfaces in contact. इसी की तो मैंने आपसे बात की थी अभी थोड़ी देर पहले। मैंने क्या कहा था बेटा कि जो फोर्स ऑफ फ्रिक्शन है उसको अपन एफ से करेंगे represent. The force of friction is directly proportional to the normal reaction, equal to लगा देंगे तो म्यू आ जाएगा, तो ये हो जाएगा म्यू आर। और उसके बाद फिर आप जानते हैं कि म्यू को रहने देना और आर जो है वो इटसेल्फ किसके बराबर हो जाएगा, एम जी के बराबर। It is as simple as that, ठीक है। तो the force of friction is directly proportional to the normal reaction between the two surfaces in contact, ठीक है। उसके बाद क्या लिखा है, kinetic friction does not depend upon the surface area of contact, ठीक है। भाई फ्रिक्शन जो है ना अपने पास वो तीन तरह के होते हैं, ठीक है। पहला होता है अपने पास में क्या, स्टैटिक फ्रिक्शन। जब मैंने किसी बॉडी पे फोर्स अप्लाई करा लेकिन बॉडी ना अभी एक्चुअल मोशन हुआ नहीं है बॉडी के अंदर, ठीक है, हालाँकि मैं फोर्स अप्लाई कर चुका हूं लेकिन इसके बावजूद बॉडी के अंदर मोशन अभी हुआ नहीं है, तो यहां पर जो फ्रिक्शनल फोर्स काम करेगा इसे कहा जाता है स्टैटिक फ्रिक्शन। नाउ एक लिमिट तो होगी कि भैया इसके बियॉन्ड अगर आपने फोर्स अप्लाई कर दिया तो बॉडी मोशन पे आ जाएगी। मान लो फॉर एग्जांपल कि किसी भी सरफेस और बॉडी के रिस्पेक्ट में उस पेयर के लिए जो लिमिटिंग फ्रिक्शनल फोर्स है उसकी वैल्यू है 100 न्यूटन। इसका मतलब यह है कि अगर आपने 100 न्यूटन तक का फोर्स अप्लाई कर दिया बॉडी तब भी मूव नहीं करेगी, लेकिन अगर आपने 100 न्यूटन से अगर हल्का सा भी फोर्स को आगे बढ़ा दिया तो बॉडी शानदार तरह से मोशन में आ जाएगी। तो that particular value is called as the limiting friction. नाम से ही पूरा काम उसका डन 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 हो जाता है। और तीसरा क्या होता है, काइनेटिक फ्रिक्शन। एक बार बॉडी मोशन में आ गई तो क्या फ्रिक्शनल फोर्स ने काम करना बंद कर दिया? अरे नहीं सर, अगर आप साइकिल चला रहे हो, ठीक है, तो आपको फ्रिक्शनल फोर्स का जो इफेक्ट है ना वो तब समझ में आता है जब आप पेडल मारना बंद कर देते हो, ठीक है। जैसे आप पेडल मारना बंद कर दोगे ना तो क्या होगा कि धीरे धीरे अप्लाइड फोर्स का जो मैग्नीट्यूड है, अप्लाइड फोर्स का जो इफेक्ट है वो डिमिनिश होना शुरू हो जाएगा, लेकिन फ्रिक्शनल फोर्स अब यहाँ पे डोमिनेट करना शुरू कर देगा और फ्रिक्शनल फोर्स की वजह से बॉडी धीरे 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 करके रुक जाएगी। It's as simple as that, ठीक है। आया समझ में यहाँ पे? तो यहाँ पे जो फ्रिक्शनल काइनेटिक फ्रिक्शन होता है होता है वो डिपेंड नहीं करता है कितना एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट है सरफेस के साथ, ठीक है, उस पर डिपेंड नहीं करता है। और तीसरा क्या है, the force of limiting friction between any two surfaces in contact depends on the nature of material of the surfaces in contact, ठीक है। किस तरह के सरफेसेस जो है ना उनका नेचर कैसा है, जो कॉन्टैक्ट में है उनका नेचर कैसा है, उनके नेचर पर डिपेंड करता है kinetic friction. And also on their state of polish, कितना पॉलिश्ड सरफेस है इस स्टेट पर भी डिपेंड करता है यहाँ पे फ्रिक्शन की वैल्यू, ठीक है। आ गया समझ क्या पक्का? ये अपने पास है लॉज ऑफ फ्रिक्शन। मैं चाहूँगा इसका आप स्क्रीनशॉट ले लें, उसके बाद फिर अपन कहानी में आगे बढ़ेंगे, ठीक है। चले बेटा, ये वाला फंडा भी क्लियर हो चुका है। आगे आ जाओ, टेंशन की बात होगी यहाँ पे, ठीक है। ये टेंशन क्या है, दिमाग वाला टेंशन नहीं है। ये टेंशन क्या होता है बेटा, एक ऐसा फोर्स होता है जो कि पतली रस्सियों पे काम करता है। क्या बोला मैंने, टेंशन एक ऐसा फोर्स होता है जो कि पतली, जो कि बेसिकली रस्सियों पे काम करता है या थिन स्ट्रिंग्स पे काम कर लेगा, ठीक है। और ये टेंशन जो होता है ना वो हमेशा बॉडी को खींच के रखने का ट्राई करता है। यहाँ जरा गौर करो, मान लो सरफेस है, ये भी सरफेस है, ठीक है। अब मान ले अगर ऐसा होता है कि भैया ये अपने पास एक बॉडी है, मान ले ये अपने पास में एक बॉडी है, ठीक है, और एक बॉडी चल अपन ने यहाँ पे रख दी है, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है। ये रख दी है हमने, दो बॉडीज को यहाँ पे रख दिया है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। अब जरा गौर करना, अगर मैं ना एक रस्सी लेकर के आ जाऊँ और मैं बोलूं कि इसमें टेंशन जो है ना वो ऊपर की तरफ काम कर रहा है, तो ये बिल्कुल सही बात है, ठीक है, बिकॉज टेंशन अगर ऊपर की तरफ काम कर रहा है ना तो उसी की वजह से रस्सी जो है वो खिंची हुई है, तो ये बिल्कुल सही बात है। लेकिन मैं अगर एक रस्सी को ऐसे लेकर के आ जाऊँ और वो रस्सी पे बोलूँ कि टेंशन नीचे काम कर रहा है, तो अगर टेंशन नीचे काम करेगा बेटा ज़रा ध्यान देना, अगर टेंशन जो है ना वो अगर नीचे की तरफ काम करने लग गया तो भैया एक तरह से जो आपकी रस्सी है ना वो स्लैक हो जाएगी। अगर टेंशन नीचे की तरफ काम करना शुरू कर देगा तो जो रस्सी आपकी वो ढीली पड़ जाएगी, ठीक है। इसको मैं दरअसल ऐसे बनाता हूँ, इसकी हाइट भी छोटी कर देता हूँ, ठीक है, इसकी हाइट मैं छोटी कर रहा हूँ। मान ले कि टेंशन जो है ना वो मैंने काम करवा दिया नीचे, तो अगर टेंशन नीचे काम करना शुरू कर देगा तो जो रस्सी है ना तेरे पास वो पूरी ऐसी एकदम स्लैक हो जाएगी, और रस्सी अगर स्लैक हो गई तो फिर ये कोई सही तरीका नहीं है टेंशन के काम करवाने का। तो सही तरीका क्या था बेटा, यहाँ मैं टिक लगा चुका हूँ, ये सही तरीका था, और ये वाला हो जाएगा रॉन्ग मेथड, ठीक है। टेंशन एक ऐसा फोर्स है जो कि रस्सियों को खींच के रखता है। अब यहाँ चेक कर, फिक्स सीलिंग थी अपने पास, एक हुक लगा दिया, यहाँ पे एक हुक लगा दिया, अटैच करा अपन एक रोप से, ठीक है, पतली रस्सी से अपन अटैच, इसको अटैच कर दिया। अब जो अपने पास टेंशन है ना भाई वो बहुत ही छोटे में लिखा है यहाँ पे, लेकिन मैं इसको एक बार मैग्नीफाई कर दूं, ये टेंशन जो है ना बेटा ये ऊपर की तरफ ही काम कर रहा है, ये टेंशन जो है ना ये ऊपर की तरफ ही काम कर रहा है और इस रस्सी पे ही काम करता है, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है, पक्का पक्का आगे समझ। और इस बॉडी का फिर वेट काम करेगा नीचे की तरफ, इस बॉडी का फिर वेट काम करेगा जो काम करेगा नीचे की तरफ। ये वाला फंडा भी आपके दिमाग में सुप्रीमली क्लियर हो रहा होगा। It's as simple as that. जल्दी से इस पूरी कहानी का स्क्रीनशॉट लो यार, ठीक है, जल्दी से फुर्ती में इस पूरी कहानी का स्क्रीनशॉट लो। 3 2 1 ready go, super done super clear. चलें आगे समझ। तो tension is the force that acts on thin strings. दूसरा, tension tends to keep the string tight. Tension की वजह से टेंशन ट्राई, टेंशन जो है वो ट्राई करता है कि जो रस्सी है ना वो टाइट रहे, ठीक है, रस्सी जो है वो टाइट रहे। It's as simple as that. चलें अब आते हैं formula for tension and acceleration, ठीक है, अब आते हैं formula for tension and acceleration. और जो आपको यहां पर इमेज दिखाई दे रही है बेटा, इस इमेज का बहुत ही शानदार मैं यूज करने वाला हूं जब मैं आपको इलस्ट्रेट करूंगा ना कि कैसे आप प्रॉब्लम्स को सॉल्व करते हैं इन Mechanics, ठीक है, प्रॉब्लम्स को आप सॉल्व कैसे करेंगे इन Mechanics, उसके लिए मैं इसको पूरा आपके सामने बनाऊंगा, ठीक है। देख भाई, ये अपने पास एक पुली सिस्टम रहा, एक पुली का सिस्टम रहा, और यहाँ पे एक बॉडी ये है, एक, एक वाली बॉडी ये रही, ठीक है। अब क्या होता है ना, अगर मैं इस वाली बॉडी पे फोकस करूं, ध्यान देना इस पे अच्छे से बेटा, अगर मैं इस वाली बॉडी पे फोकस करूं तो इसका वेट काम करेगा नीचे की तरफ, ठीक है। आपको एक मौका दूंगा मैं जब आप सिर्फ और सिर्फ इसका स्क्रीनशॉट ले सकेंगे, ठीक है। इस बॉडी का वेट नीचे काम करेगा, बोलो हाँ कि ना, एम टू जी, ठीक है।
और इस वाली बॉडी का भी जो वेट है वो नीचे की तरफ काम करेगा, बोलो हाँ कि ना। तो इस वाले वेट को अपन बोल देंगे एम वन जी। सही जा रहे हैं सर। अब देख क्या होता है, इस रस्सी पे ना ऊपर की तरफ काम करता है टेंशन, ठीक है, इस रस्सी पे ऊपर की तरफ काम करता है टेंशन, और इस रस्सी पे भी ऊपर की तरफ काम करता है टेंशन। तो यहाँ का टेंशन कितना हो गया टी के बराबर, यहाँ पर भी कितना हो गया टी के बराबर। It's as simple as that. अब देख क्या होता है, अगर एम टू भारी है, ठीक है, अगर एम टू भारी है तो फिर ये कहाँ जाएगा बेटा, नीचे की तरफ, ठीक है। यस सर, अगर एम टू भारी होगा तो एब्सोल्युटली वो कहाँ जाएगा, नीचे की तरफ। तो यार इसमें अगर मैं एक्सेलरेशन वाइज बात करूं तो ये सिस्टम का एक्सेलरेशन हो रहा है नीचे की तरफ, और अगर मैं यहाँ पे बात करूं तो ये सिस्टम का एक्सेलरेशन हो रहा है ऊपर की तरफ। अब एक बात सुनना, मासेस अलग-अलग थे M2 और M1, लेकिन एक ही रस्सी थी तो फिर टेंशन क्या रहेगा, सेम रहेगा। और यहाँ पे ये एग्जांपल ये कनेक्टेड मोशन का, कनेक्टेड मोशन में क्या होता है कि सिस्टम जो है ना वो पूरा मूव करता है विद द सेम एक्सेलरेशन। इसका मतलब ये कि अगर ये वाली बॉडी <clears throat> अगर नीचे की तरफ एक्सेलरेट कर रही है, मान ले 0.2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर से, तो भैया ये वाली बॉडी ऊपर की तरफ करेगी accelerate with the same acceleration of 0.2 metre per second square, ठीक है। अब क्या है ना, इसको बोलते हैं अपन FBD फ्री बॉडी डायग्राम, ठीक है। यहाँ पे क्या होता है कि हमने एक पार्ट को चेक करा कि भैया M2, ठीक है, इस पे कितने forces काम करें वो सबको अपन ने एक साथ लिख दिया, ठीक है। सिस्टम पे कि इस बॉडी पे कितने forces काम करें इसको अपन ने पूरा एक साथ लिख करके रख दिया। तो भैया इसका वेट नीचे की तरफ काम करेगा, एब्सोल्युटली कितना वेट काम करेगा इसका नीचे की तरफ, तो हम जानते हैं सर इसका वेट काम करेगा एम टू जी, ठीक है। रेड कलर से लिखेंगे तो बिंदास, ठीक है। इसका वेट काम करेगा, अभी बताया था एम टू जी, ऊपर टेंशन काम कर गया, सिस्टम में एक्सेलरेशन का हो रहा है भैया, इसका एक्सेलरेशन तो सर नीचे की तरफ हो रहा है, और यहाँ पे वेट कितना काम करेगा इसका एम वन जी, टेंशन ऊपर, और यहाँ पर देखो एक्सेलरेशन तो इसका कहाँ काम करेगा बेटा, ऊपर की तरफ, बिकॉज एम वन वाला मास कहाँ जा रहा है ऊपर, it's as simple as that, ठीक है। नाउ यहाँ पे पूछा हुआ है formula for tension and acceleration, ठीक है। तो टेंशन का जो फॉर्मूला होता है ना, टेंशन का फॉर्मूला होता है T is equals to, tension का फॉर्मूला होता है twice of M one M two G upon नीचे क्या हो जाएगा M one plus M two, ठीक है। टेंशन के फॉर्मूले में <clears throat> टेंशन के फॉर्मूले में क्या आता है formula, twice of M one M two G upon नीचे क्या हो जाता है M one plus M two, और दूसरा आता है एक्सेलरेशन, ये रहा अपने पास में टेंशन, और अब अपन लेगा क्या आता है एक्सेलरेशन। तो एक्सेलरेशन क्या हो जाता है M two minus M one G, acceleration क्या हो जाता है M two minus M one G upon नीचे क्या हो जाएगा M one plus M two, it's as simple as that, ठीक है। एक्सेलरेशन क्या हो जाएगा बेटा M two minus M one G upon M one plus M two, और ये जो इक्वेशन लिखी गई है ना वो ऐसे लिखी गई है कि considering M two is more than M one, considering M two is more than M one, अब सर इससे क्या फर्क पड़ेगा बेटा, इस वाले पे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन कभी अगर ऐसा हुआ ना कि M1 बड़ा है और M2 M2 छोटा है, तो फिर यहाँ पे आप M2 माइनस M1 कर लेना, ताकि वो ये जो है ना वो सही आंसर प्लस में दे दे, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये लो भैया इसका स्क्रीनशॉट जल्दी, 3 2 1 ready go, super clear and super done. मेरे ख्याल से ये वाला फंडा पूरा सुप्रीमली क्लियर हो चुका है, ठीक है, ये वाला फंडा पूरा सुप्रीमली क्लियर हो चुका है बेटा। अब एक बार सिर्फ और सिर्फ इस पुली सिस्टम का स्क्रीनशॉट लेना, उसके बाद मैं कहानी में आपको आगे लेकर के चलूंगा कि कैसे हम इस पूरे चीज को यूज करने वाले हैं in solving problems in mechanics, ठीक है। जल्दी इसका पहले स्क्रीनशॉट ले लो। चलिए ठीक है फिर, बहुत बढ़िया। तो ये वाला फंड आपके दिमाग में पूरा सुप्रीमली क्लियर हो चुका होगा। अब आपको लेकर के आते हैं इसके अगले वाले स्लाइड के ऊपर, क्या Approach होगी in solving problems in mechanics, ठीक है। Mechanics वाले किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए क्या Approach आपको फॉलो करनी चाहिए, क्या आपका माइंडसेट होना चाहिए, उसके बारे में यहाँ पे बात करके रखी हुई है। हर एक पॉइंट को एक्सप्लेन करते हुए चलूंगा। Draw a diagram showing various parts of the system with links, supports etcetera, ठीक है। एक डायग्राम बना लो, पहली बात तो ये, जहां पे पूरे के पूरे सिस्टम का पूरा इंपॉर्टेंट जो पार्ट्स हैं वो सबके बारे में यहाँ पे जानकारी हो, आपको सिस्टम ना दिखना शुरू हो गया होगा, ठीक है। उसके बाद क्या है, choose any one convenient part of the system. जैसे मान लें फॉर एग्जांपल अपन ने यहाँ पे चूज कर लिया किसको, M1 को, ठीक है। तो पहले अपन ने M1 को यहाँ पे एकदम पिक आउट कर लिया। उसके बाद क्या किया अपन ने, draw a space, draw a separate diagram of the chosen part showing all the forces on the chosen part by the remaining parts of the system and also by other agencies, ठीक है। जैसे कि भैया इस वाली बॉडी पे क्या करा अपन ने, ये इसका मास हो गया M1, ठीक है। जब इसका अपन बनाएंगे एफबीडी तो यहाँ पे फिर हमने forces को शो करना शुरू कर दिया कि भैया इसका वेट काम करेगा नीचे एम वन जी, इस पर एक काम कर रहा है फोर्स क्या टेंशन टी ऊपर, बाकी अगर कोई फोर्स काम इसके अलावा नहीं कर रहा तो मत शो करना, और क्या दिक्कत है। अगर किसी फोर्स के बारे में तुम अनश्योर है तो उसको ही मत शो करना, जिसको लेकर के हम श्योर होते हैं ना, हमने उन forces को शो कर दिया है यहाँ पे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। ओके, ये वाला ये वाला पूरा फंडा डन हो चुका है। तो एक काम करो, पहले जो ये तीन पॉइंट लिखे हुए हैं यहाँ पे, एक बार जरा इसका स्क्रीनशॉट ले लो। हो गया, 3 2 1 ready go, super clear super done. चलो बेटा, उसके बाद क्या होता है सर, उसके बाद जैसे आपने एक बार इसका एफबीडी प्लॉट कर दिया कि हाँ भैया ऐसे का, ऐसे काम करें forces, उसके बाद क्या है, in free body diagram FBD, it includes information about the magnitude and direction of forces जो कि काम करेंगे उसके ऊपर, that are either given by you, या तो आपने फोर्स अप्लाई कर दिया होगा, that is either given by you और यू आर श्योर ऑफ, या फिर ऐसे forces जिसके बारे में आप एकदम श्योर हैं कि हाँ भैया ये फोर्स तो काम करेगा ही करेगा। फॉर एग्जाम्पल इस वाले केस में जब ये लटका हुआ रस्सी के साथ, तो रस्सी पे टेंशन तो काम कर ही रहा है, ठीक है। टेंशन को लेके आई एम एक्सट्रीमली श्योर। इस बॉडी का मास कितना है, एम वन, किसी का मास अगर एम वन है तो फिर धरती उसको खींचेगी नीचे की तरफ, that's for sure, I am sure about it. तो कितना हो जाएगा M one G, it's as simple as that, ठीक है। ये वाला फंडा पूरा क्लियर है। नाउ The rest should be treated as unknown, ठीक है। इसके अलावा कुछ अगर फोर्स काम कर भी रहा होगा तो हमें तो एज सच गिवन नहीं था, तो हम उसको अननोन मान के छोड़ देंगे। नाउ क्या करेंगे, इक्वेट द नेट फोर्स, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है भाई, ठीक है। मैंने सिखाया था M O T F A O B, M O T F A O B का मतलब क्या था, magnitude of total force acting on the body is equal to mass into acceleration. तो क्या करना पड़ता है कि equate the net force acting in a particular direction. जो नेट फोर्स काम कर रहा है इस बॉडी के ऊपर, नेट फोर्स समझते हो कैसे निकलता होगा बेटा, नेट फोर्स समझते हो कैसे निकलता होगा। मान ले अगर 100 न्यूटन नीचे 40 न्यूटन ऊपर, ठीक है, मान ले मान ले मान ले 100 न्यूटन नीचे और 40 न्यूटन ऊपर, तो नेट फोर्स कितना बच जाएगा, 60 न्यूटन, ठीक है। तो नेट फोर्स को अपन इक्वेट कर देंगे to its mass times the acceleration, मतलब फॉर्मूला बना दो force equal to mass into acceleration. बिल्कुल सही बात है सर। चलो अब देखना बेटा कैसे करना पड़ता है। देखो इसकी बात करते हैं अपन, किसकी, रेड से करेंगे पहली बात तो यार, एकदम सटीक रेड कलर से करेंगे, ठीक है। देखो भैया इसका वेट काम कर गया नीचे कितना, एम वन जी काम कर गया, ठीक है। तो जब मैं बॉडी ए के लिए इक्वेशन लिखूँगा ना, तो बॉडी ए की जो इक्वेशन बनेगी मेरे पास वो कैसे बनेगी, एम वन जी नीचे काम कर गया, टोटल फोर्स कितना है, M one G minus T, तो टोटल फोर्स इक्वल टू क्या होता है, मास इनटू एक्सेलरेशन, तो क्या हो जाएगा एम वन इंटू एक्सेलरेशन। लेकिन ध्यान देना ये जो एक्सेलरेशन है ये रहेगा माइनस का, क्यों, बिकॉज नीचे वाले को प्लस लेंगे, ऊपर वाले को अपन लेंगे माइनस। अब ये साइन कन्वेंशन मैंने अपने हिसाब से क्यों चूज किए हैं, मैंने ग्रेविटी को देखते हुए चूज किया, ठीक है। अगर मैं किसी बॉडी को ना फ्री फॉल में छोड़ दूँगा तो उसका बाय डिफॉल्ट नेचुरल मोशन कहां पर होता है, नीचे की तरफ, मतलब नीचे की तरफ है नेचुरल मोशन, तो मैंने उसको प्लस ले लिया, तो ऊपर वाले को माइनस ले लिया, इसलिए ये माइनस ए हो गया। और जब मैं बी वाली बॉडी की बात करूँगा, ठीक है, इसको ए वाली बॉडी, इसको बी वाली बॉडी, ठीक है। एक तो ये कलर वहां पे जमा नहीं ना, एक तो ये कलर वहां पे जमा नहीं ना, ए वाली बॉडी और बी वाली बॉडी, ठीक है। ये वाली ए वाली बॉडी है और ये जो एम टू वाली है वो बी वाली बॉडी है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, जब मैं बी वाली बॉडी के बारे में आपसे यहाँ पे बात करूँगा तो बी वाली बॉडी में क्या हो जाएगा बेटा, यहाँ पे इसका वेट काम करेगा नीचे M two G minus T is equal to क्या हो जाएगा, मास इंटू एक्सेलरेशन, तो एम टू इंटू प्लस का acceleration, it's as simple as that, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं आपको यहाँ तक, ठीक है। If necessary, we can follow the same procedure for any other part of the system. The equations of motion obtained for different part of the system can be solved to obtain the desired results. इसका मतलब क्या है, जरूरी नहीं है कि सिर्फ M1 के लिए खेलो, ठीक है। अगर आपको लगता है कि भाई जो चीज़ हमको निकालनी है, जो चीज़ रिक्वायर्ड है सवाल में, अगर उस चीज़ को निकालने के लिए मुझे एक बार M2 वाली बॉडी पर भी इक्वेशन खेलना पड़ेगा तो खेलो बेटा, ठीक है। दोनों बॉडीज पर इक्वेशन खेलो, उसके बाद फिर उसको सॉल्व आउट करके जो आपका डिजायर्ड रिजल्ट है आप वहां तक पहुंच सकते हो। तो ये इसका बेसिक Approach होता है। मेरे ख्याल से ये वाला फंडा आपके दिमाग में सुप्रीमली क्लियर हो चुका होगा। बोलो हाँ कि ना? अगर समझ में आ रहा है, हर एक चीज सुप्रीमली क्लियर हो रही है भाई साहब, तो फायर इमोजीज चलते रहने चाहिए, ठीक है। चले Common forces and approach in mechanics का ये था अपने पास पूरा कंप्लीट लेक्चर। तो मैं उम्मीद करता हूं आपको हर एक बात शानदार तरह से समझ में आ गई होगी। अगर आपको लगता है कि इस वीडियो ने आपकी हेल्प करी है, इस वीडियो को देख करके आपका जो लाइन ऑफ एक्शन है, आपका जो थॉट प्रोसेस है वो थोड़ा सा क्लियर कट हो जाएगा। अगर आपको ऐसे फीलिंग आ रही है तो ज़रा इस वीडियो को सपोर्ट करें, इस वीडियो को लाइक करें। सबसे इंपॉर्टेंट बात, पूरा शेयर कर दो अपने सारे मित्र मंडल में, सबको मालूम चल जाना चाहिए कि Magnet Brains के चैनल पे physics के प्लेलिस्ट के अंदर क्या-क्या शानदार चीज़ें ऐड हो चुकी हैं और क्या ज़बरदस्त चीज़ें आप तक और भी पहुंचने वाली हैं जल्द से जल्द, ठीक है। अगर आपका कोई भी फीडबैक है या सजेशन है, तारीफ है या बुराइयां या जो कुछ भी है, तो आप कमेंट सेक्शन को यूज़ करके अपनी सारी बातें मुझ तक पहुंचा सकते हैं, ठीक है। और अगर आपको लगता है कि यार इस पे ऐसे काम करना चाहिए, इस पे वैसे काम करना चाहिए, तो अगर आपका फीडबैक जेन्यून लगेगा तो उस पर काम किया जाएगा, दैट्स अ गारंटीड थिंग, ठीक है। तो चलिए अब करते हैं क्लास को यहीं पे खत्म। और जैसे कि आप सब जानते हैं कि Magnet Brains जो प्रोवाइड करता है वो English medium as well as Hindi medium वाली classes with entire full complete syllabus coverage, CBSE board, Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board और वैदिक मैथ्स क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश। इसके अलावा अगर आपको कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप Magnet Brains के ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। Thank you so much.